फ्लड लाइट्स जली हुई है, क्या हम बल्ले बाजों से उम्मीद कर सकते हैं कि थोड़ी आतिश बाजियां देखने को मिलें, बल्ले बाजों के लिए कठिन चुनौती है क्योंकि पिछ एक दम हरी है, हैट्स चुना है कप्तान ने, एन हैट्स इटेस, टॉस जीत के गेंद इन सवाल, लेकिन इन सवालों का जवाब चाहिए, सलामी जोड़ी ऐसा खेले कि सब इनको हाँ और ना में टाइम वेस्ट नहीं अमपायर कोई चांस लेने वाले हैं नहीं, बहुत करीबी मामला क्लोज अप की की है मांग जी यहां लगता है कि बल्ले का लगा है किनारा, खेरिन के चहरे की शिकन बता रही है कि इनने भी पता है लेकिन इसे कनफर्म करने के लिए थोड़ी सी और तीखी तेज नजरे चाहिए होगी जी है, बिल्कुल है, यहां पर स्पाइक है, यानि कि अल्ट्राएज ने डेटेक्ट किया, डाउट को एरेज किया पहली गेंद पर गवा दिया अपना विकेट, और इस सिनिंग की पहली विकेट गेंद बाज के नाम तौफे में दे गए अपनी विकेट, अगर मैंने ऐसा किया होता, तो मैं अपने आप से बहुत नाराज होता क्रीज पर आए है नए बल्ले बाज, उमीद यही है कि टीम प्लान के साथ वो जुड़े रहेंगे और एंकर का रोल अदा करेंगे फीलर कर रहे थे इंतजार, गेंद गए उनकी जोली में बल्ले बाज गया पैविलियन के तरफ दो गेंदों पर दो विकेट चटका चुके हैं, गेंद बाज हैट्रिक पर हैं अब इन्हें सिरफ अपने बेसिक्स के साथ जुड़े रहना है, अगर नीव मजबूत होगी तो इमारत बड़ी खड़ी हो सकती है उफ, ये तो बहुत उची थी गेंद, लगता है कि बाउंसर की वाड शात्मक अंदाज में खेला बल्ले बाज को थोड़ा क्रैंप किया, एक और डॉट बॉल गेंद बाज की इस समझ बूच के छुपा कर डाली ये स्लोर गेंद, ओनिसली मैंने भी ऐसे बहुत बार चक्मा खाया है गती में मिशन के साथ चक्मा देने का किया है प्रयास, अच्छी स्लोर वाण कदमों का बहतुरीन इस्तमाल और गेंद को भेजा है हवाई यात्रा पर, कितना भी बड़ा मैदान क्यों ना हो, इस शॉट पे तो च्छे मिलेंगे क्रिस्व हो झाल यच्छों। क्रिस्व करत continued क्रिस्व क्रिस्व कि तॉप स्पिन के वेरियेशन से तंग करना चाहते हैं बल्ले बास को अच्छा प्रयास चीते को पीचे छोड़ दें इतनी तुप दूसरा डालने का प्रयास तो कर रहे हैं लेकिन विकेट की आस क्या वो हो पाएगी आज हां और ना में टाइम वेस्ट नहीं किया बढ़िया रणिंग बिट्वीन दविकेट्स बून बूर डॉट गेंद के साथ प्रेशर बढ़ता हुआ हवा में थोड़ी तेज है फ्लिप स्पिनर की खास बाद फिल्डर की अच्छी है और बढ़िया थ्रोग करीबी मामला बल्ले बाज ने लगाई जबर्दस यह निर्ने बल्ले बाज के पक्ष में अमपायर ने नकार दिया पील को चेंज इस दी उनली कॉंस्टेंट यहां साइड बदली गेंदबाज ने फूर्टी से भागना होगा अगर जीवित रहना थे यह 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 फील्डर और गेंदबाज का अच्छा ताल में अच्छी थी ही लेकिन उससे भी बहतर भागने की गती दुर घटना से सुरक्षा भल्ल्ड फील्डर कर रहे थे इंतजार गेंद गई उनकी जोली में बल्ले बाज गया पैविलियन के तरफ तौफे में दे गई अपनी विकेट अगर मैंने ऐसा किया होता तो मैं अपने आप से बहुत नाराज हूँ नया खिलाडी मैदान पर अब कोशिश करनी है इनको की अंत तक जमे रहें और टीम को ले जाएं सेफटी तक ओवर की आखरी गें दे कर गई है चौका ओवर की समापती ना ओवर टू नेक्स अब बढ़िया जज्जमेंट तेज रने अब खोट सही जज्जमेंट का सही नतीजा बढ़िया कैच एक और सफलता कि अब इसको साधारण बल्लेबाजी गिफ्ट में दे दी अपनी विकेट मिडल ओडर का बल्लेबाज अब 30 पर तो उमीद यही है कि स्टेबलाइज करेंगे इस पारी को कि अब कि यह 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 पूर्थी से भागना होगा अगर जीवित रह हलका सक हुटने को टेका है और पैडल स्वीप का किया है बड़ी आइस रेस बार बड़े शॉट का प्रयास क्या इतनी अद्बूत कैच पकड़ी जाएगी ऐसा सोचा नहीं था बल्लेबाज ने बड़िया पकड़ा कैच तौफे में दे गए अपनी विकेट अगर मैंने ऐसा किया होता तो मैं अपने आप से बहुत नाराज होता दूसरे छोर पे लगाता विकेट स्किरती जा रही है ये नए बल्लेबाज है क्रीज पर तो ये इनको कोशिश करनी है कि क्रीज पर डटे रहे जमे रहे फील्डर का बढ़िया थ्रो एक रीथा जवाब चेंज ओफ पेज गती में परिवर्तन स्लोर गेंड बोलर को अलविदा कहा है चौके के साथ ती और समय है बोलिंग में चेंज का ये मिश्रन के लिए पहचाना जाता है ये गेंड बाज इस बार राउंद अस्टम्स हिट से गूगली चीते को पीचे छोड़ दें इतनी तेज भागा ये बल्ले बाज लाइन को क्रॉस करना उचित नहीं नो बॉल का इशारा दिया अंपायर फड़ा नीचे की तरफ रही है गेंड चतुराई वाली बोलिंग गेंड बाज की मुफ्त की गेंड थी लेकिन फायदा उठा नहीं पाए चौकर फड़ा बैक स्पिन पर नजर डालिए चतुर गेंड बाज फील्डर और गेंड बाज का चाताल मेल बड़ी शंका अभी भी है खामोश चतुराई से की है गेंड बाजी बनले बाज को रखा है खामोश एको पिछ में थोड़ी सी मदद मौजूद है और गेंड बाज के हाथ में रिवर्स फिंग का जादू है बढ़िया गेंड बाजी सही समझ बूच के साथ पकड़ा इस कैच को पिल्कुल साधारण बल्ले बाजी गिफ्ट में दे दी अपनी विकेट नया बल्ले बाज क्रीज पर और नया काम करना होगा स्ट्राइक रेट को थोड़ा सा बढ़ाना होगा एक्षिन में ज्यादा बदलाव नहीं लेकिन गेंड की गती में परिवर्त है स्लोर वान जहां तो क्राउड में भी हेलमेट बटवाने पड़ेंगे एक और गेंड गई है स्टैंज में गेंड को स्टैंज में पहुंचाया बोलर को कहा टाटा बाए बाए आपका ओवर समा और इस गेंड के साथ हुआ ओवर समा खास है ये गेंड बाज रिवर्स स्विंग कराने में माहिर है ये गेंड बाज इस बॉल को रोकना मुश्किली नहीं ना मुम्किन है मेरे दोस्त या गेंड बाजी फड़ा नीचे की तरफ रही है गेंड चतुराई वाली बोलिंग गेंड बाज के अब यहां तो भागने की भी जरूरत नहीं बढ़िया गुगली लेकिन पढ़ लेता मैं शायद क्योंकि फील्डर का बढ़िया थ्रो एक दंस्टंस के ऊपर अजैज करने का सिगनल तो दिया अंपायर ने, सही समझ बूज के साथ पकड़ा इस कैच को, बहुती रोचक फैसला कप्तान का लोर और बल्लेबास को प्रमोशन दी है बैटिंग ओडर में, सुरक्षित हाथ हैं इस फील्डर के कैच, दूसरी गेंद, दूसरी सफलता, गेंद बाज इस ओन रोल, पुछले बल्लेबास जरूर है ये, लेकिन ये सवाल पूछना जानते हैं, ये जवाब देना जानते हैं, या, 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 विक सिंगल, पारी की शुरुवात, अच्छे अंदाज में, गती में किया परिवर्तन, चकमा दिया बल्लेबास को और चारो खाने चित, घुटना मोड के लगाया है ये पैडल स्वीप, घुटने टेक दिये हैं गेंद बाज ने, ये चौका नहीं, ये संदेश है कि यहां गेंद डालोगे, तो बाउंडरी से उठा कर लाओगे गेंद को, आउट, कॉट, क्या कर रहे हैं ये, क्या सोच रहे हैं ये, कैचिंग प्रैक्टिस है क्या, बिल्कुल साधारण बल्लेबाजी, गिफ्ट में दे दी अपनी विकेट, पुछले बल्लेबाज जरूर है ये, लेकिन ये सवाल पूछना जानते हैं, ये जवाब देना जानते हैं, जबर्दस्त अंदाज में ओफ दमार्क। अंडरस्टैंडिंग तो अच्छी थी ही, लेकिन उससे भी बहतर, फिल्डर की अच्छी एफट और बड़िया थो भी, ऐसा लगता है, डाइव लगानी पड़ेगी अगर विकेट बचानी है तो, बड़िया कॉल अंपायर की आउट करार दिया बल्लेबाज को, अंपायर की आउट बल्लेबाज को, अंपायर की आउट बल्लेबाज को, इस पर आए हैं ने बल्लेबाज, उमीद आई है कि टीम प्लान के साथ वो जुड़े रहेंगे और एंकर का रोल अदा करेंगे, रंगीत सिंग जी जाने जाते थे इस चौट के लिए, लेकिन लगता है इस खिलाडी दे भी महारत हासिल कर ली है, पारी की शुरुवात अच्छे अंदाज में, फूर्ती से भागना होगा अगर जीवित रहना चाहते हैं तो, इस बॉल को रोकना मुश्किली नहीं, ना मुम्किन है मेरे दोस्ट, इस बॉलर के पीचे फील्डर होता नहीं, इस शौट से बहतर हमने कभी देखा रही, स्टैंज में फील्डर नहीं होते, वहीं समगवा लीजिए क्योंकि मिलेगे छे, कदमों का बहतरीन इस्तमाल और उससे भी बहतरीन, अजिए क्या जुक्वटर व्लंकिन है कि बहुत ही कि वाक कदमों का बहतुरी ने इस्तमाल और गेंद को भेजा है हवाई यात्रा पर गेंद एकदम स्लॉट में और पार्क किया पार्किंग लॉट में छे रन लो बॉल फील्डर के सर की उपर से लगाया शॉट बटोर लिया है चार फ्री हिट का समय है लेकिन क्या समय बदलेगा बल्ले बाज का कि जबर्दस स्वीप पैट्समें के द्वारा और यह गई चार के पार तर्शकों को भी ऐसास हो गया है कि शायद चौकों की हैट्रिक देखने को मिलेगी यह सक्ष्ट तू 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 फिल्डर की अची एफ़र्ट और बढ़िया थ्रो भी अच्छे रिदम को प्राप्त ही नहीं कर पा रहे है इस पेल में गेंदबास कवर पे थी महीन सी दरार उसमें से जड़ दिया चार कवर ड्राइव और यहां हो रही है चौकों की बरसा कर बढ़िया तूओ blocking का टूढ़िया सुझे का रही है है याओ़िया दिया थ्रीच्छभ वझ़गगगझ प्राइव यह वफ़िया है नहीं दूखबगगगगर की खिएएवगगगगगगर की वज़िया दूखफगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगग इस बार बड़े शॉट का प्रयास बल्ला जोर से घुमाया लेकिन संपर्क नहीं भागये बल्लेबास के साथ ना पड़ पाए ना जड़ पाए समस्या गंभीर बल्लेबास के लिए बड़िया जज्जमेंट तेज रणिंग पड़िया रंग भटोरा बल्लेबास होना एक जबर्द में अमपायर ने नकार दिया अपील को फील्डर्स में डाला दबाव एक को किया दो में तब दिये फील्डर की अच्छी एफट और बढ़िया थो भी लाइन को क्रॉस करना उचित नहीं नोबास का इशारा दिया अमपायर ने अच्छा मौका है बल्लेबासी यूनिट के लिए कुछ रं बटोरने का कि रोकने की कोशेश कोशेश ना काम्याब एक और चार्ट और इस इनिंग की पहली विकेट गेंदबास के नाम तौफे में दे गए अपनी विकेट अगर मैंने ऐसा किया होता तो मैं अपने आप से बहुत नाराज होता अपनी विकेट नहीं गवानी है यहां इनको तो फिर जस गो बैक तो बेसिक्स दर्शकोगो किया फील्डर में तबदील इस शॉट ने लूटी वहवाई गेंद को स्टैंज में पहुंचाया बोलर को कहा टाटा बाए बाए आपका ओवर समा किया कमाल का प्रदर्शन देखा हमने टीम ने मुकाबला भी जीता है और विपक्षी टीम को बिल्कुल किया है बेजुबाँ मैच विणिंग प्रदर्शन पूरी तरहां से मैच को किया अपनी टीम के पक्ष में मैना दा मैच अवार्ड इन्ही के पास कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो मैच ंन्हीं ने प्रदर्शन प्रदर्शन पूर बिल्कुल